Hello guys this is Ashish Mishra came with my channel yours Medicos Library इसमें हम इंट्रोडक्शन पार्ट स्टार्ट कर रहे हैं pharmacology का। pharmacology इसमें ये बताया गया है कि ये ड्रग्स का जो ड्रग्स क्या इफ़ेक्ट करता है बॉडी पर या बॉडी क्या रिस्पॉन्स शो करता है उसके बारे में बताया गया है pharmacology में। तो ड्रग्स ड्रग्स क्या है? ड्रग्स एक कोई भी एजेंट है जो यूज़फुल होता है डायग्नोसिस प्रिवेंशन और ट्रीटमेंट के लिए। डायग्नोसिस मतलब एक्सरे प्रिवेंशन आप देख सकते हैं वैक्सीन के थ्रू और ट्रीटमेंट एंटीबायोटिक के थ्रू ये हम ड्रग्स में इंक्लूड करते हैं। और ड्रग्स इफ़ेक्ट अब क्या है कि फार्मेकोडायनेमिक फार्मेकोडायनेमिक मतलब ड्रग्स का क्या इफ़ेक्ट होता है बॉडी पर। सो, ये बताया गया है। और जो फार्मेकोकाइनेटिक है बॉडी का रिस्पॉन्स बॉडी का क्या रिस्पॉन्स होता है ड्रग्स के लिए जब हम कोई भी ड्रग्स लेते हैं तो ये बताया गया है इसमें। अब फार्मेकोडायनेमिक में आते हैं थोड़ा सा। तो इसमें देखिए फार्मेकोडायनेमिक डी है और इसमें जो effect of drug on body D तो इससे आप याद कर सकते हो कि इजी पड़ेगा आपके लिए। और इसमें क्या होता है कि जब हम कोई भी ड्रग्स लेते हैं तो ड्रग्स क्या करता है? दो ही चीज़ करता है, या फिर डिजायरेबल इफेक्ट शो करेगा या अनडिजायरेबल इफेक्ट शो करेगा। डिजायरेबल इफेक्ट हेल्पफुल होता है प्रिवेंशन के लिए, ट्रीटमेंट के लिए, डायग्नोसिस के लिए। अनडिजायरेबल डिजायरेबल इफेक्ट वो एक साइड इफेक्ट या एडवर्स इफेक्ट या टॉक्सिक इफेक्ट कॉज करेगा। तो ये दोनों ही चीज़ें डिजायरेबल और अनडिजायरेबल इफेक्ट ये फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट बोलते हैं इसको और फार्माकोडायनेमिक इफेक्ट बोलते हैं। अब आता है फार्माकोकाइनेटिक। इसमें क्या होता है कि बॉडी का क्या रिस्पॉन्स होता है जब हम भी ड्रग्स लेते हैं, तो इसके अंडर आता है ये। और इसमें आता है कि चार चीज़ें इंपॉर्टेंट है ए डी एम ई ये याद रख लीजिएगा, एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म और एलिमिनेशन। इसमें ये बताया गया कि हम कोई भी ड्रग्स लेते हैं तो वो एक्सेप्ट होता है हमारे बॉडी में। दूसरी चीज़ होती है डिस्ट्रीब्यूट होता है थ्रू आउट द बॉडी, और तीसरी चीज़ होती है उसका ट्रांसफॉर्मेशन, अलग अलग फॉर्म में ट्रांसफॉर्म होता है, और चौथी चीज़ होती है वो एलिमिनेट हो जाता है। तो और इसमें ये चारों चीज़ों में elimination as compare to metabolism से ज़्यादा अच्छा, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। और एलिमिनेशन भी डिपेंड होता है कि ड्रग का क्या नेचर है, वाटर सॉल्युबल ड्रग है या लिपिड सॉल्युबल ड्रग हैं या वोलेटाइल नेचर हैं या हाईली लिपिड सॉल्युबल ड्रग्स हैं, तो उसके हिसाब से इसका एलिमिनेशन होता है। जैसे यूरिन में वाटर सॉल्युबल ड्रग्स एलिमिनेट होते हैं, स्टूल में लिपिड सॉल्युबल, और गैस के थ्रू वॉलेटाइल नेचर के जो ड्रग्स होते हैं वो होते हैं, और मिल्क और सलाइवा में high highly lipid soluble drugs होते हैं वो एलिमिनेट होते हैं। अब आते हैं इसके थोड़ा सा मैं रूट ऑफ एलिमिनेशन में आता हूँ, जस्ट एक थोड़ा सा पार्ट है, इसको मैं डिटेल में आगे की वीडियो में मैं बहुत अच्छे से बताऊँगा। तो इसमें ये बताया गया है वाटर सॉल्युबल ड्रग्स हैं या लिपिड सॉल्युबल ड्रग्स हैं उसका कैसे एलिमिनेट होता है। सबसे पहले पहला स्टेप क्या होता है कि हम कोई भी ड्रग्स पहले ले रहे हैं, वो हमारे जीआईटी में जाता है, वहाँ जाके वो डिसइंटीग्रेट होता है, वो डिज़ोल्व होता है, डिज़ोल्व होने के बाद वो धीरे से ब्लड में जाता है और वहाँ सबसे पहला फर्स्ट स्टेप चालू होता है एब्जॉर्प्शन का। वहाँ वो एब्जॉर्ब होता है ब्लड में। फिर एब्जॉर्ब होने के बाद वो डिस्ट्रीब्यूट होता है थ्रू आउट द बॉडी. और डिस्ट्रीब्यूट होने के बाद वो मेटाबोलाइज हो जाता है लीवर में, मेटाबॉलिज्म होता है ड्रग्स का लीवर में। और चौथा स्टेप होता है एलिमिनेट होता है। तो एलिमिनेशन का भी through urine, through stool, through saliva milk और थ्रू गैस, इसके हिसाब से बताया गया। आप डायग्राम में आप देख सकते हो कि ये जो स्टेप्स हैं कहाँ कहाँ इसका इसका इंपॉर्टेंट ये भी है कि इसके ऑर्गन्स क्या किस किस रोल में प्ले करते हैं। जैसे कि मेटाबॉलिज्म का लीवर होता है, एलिमिनेशन का किडनी होता है, तो इसके बारे में बताया गया है। तो आगे के वीडियो में मैं और डिटेल में अच्छे से बताऊंगा pharmacodynamic, pharmacokinetic, absorption, distribution, metabolism, elimination में सब के बारे में अच्छे से बताऊंगा। और रूट ऑफ ड्रग्स कैसे हम लोग uh, लेते हैं उसके बारे में बताऊंगा। Thank you so much guys for your attention, and uh, if you get any benefit from this, so please hit the like button and subscribe my channel.